नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS by Testbook में। दोस्तों, New York City ने एक Emergency डिक्लेयर किया है। जी हाँ दोस्तों, ये Emergency डिक्लेयर करने के पीछे कारण है Texas से भर भर के माइग्रेंट्स New York City आते हुए दिख रहे हैं और इसके पीछे कुछ तो कारण है, इसके पीछे एक पॉलिटिक्स है जो कि आप देखें तो डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स दोनों एक दूसरे के खिलाफ खेल रहे हैं। Texas के governor, ऐसा कहा जा रहा है, इस प्रकार से जितने भी माइग्रेंट्स हैं उनको New York City की तरफ इसलिए भेज रहे हैं क्योंकि वो बाइडन को एक सबक सिखाना चाह रहे हैं। तो वो क्या सबक है जो बाइडन को सिखाना चाह रहे हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ बाइडन क्या पॉलिटिक्स खेलना चाह रहे हैं उस पर भी आज हम चर्चा करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे आखिरकार New York की तरफ, New York City के तरफ इतने सारे माइग्रेंट्स क्यों जा रहे हैं। तो आज की क्लास में इसी पर चर्चा होने वाली है। इससे पहले आगे बढ़े, आप न्यूज में देख सकते हैं, आप देख सकते हैं New York City declares emergency over migrants crisis. जैसे ही आप देख सकते हैं New York City faces record homelessness as mayor declares migrant emergency. तो ऐसा क्या हो गया जो migrant Emergency है? तो आइए इससे पहले आगे बढ़े, न्यूज को थोड़ी सी गहराई में देखते हैं। तो न्यूज में क्या आया है? न्यूज में आया है कि New York City के जो मेयर हैं एरिक एडम्स, उन्होंने एक state of emergency अपने शहर में डिक्लेयर कर दिया है। उनका कहना है कि इतने सारे माइग्रेंट्स आ रहे हैं कि उसके वजह से एक क्राइसिस सिचुएशन उभरती हुई दिख रही है। उनका कहना है कि अप्रैल से अब तक शहर में, New York City में सत्रह हजार माइग्रेंट्स आ चुके हैं बस इस शहर में अप्रैल से अब तक। And Republican states like Texas, Arizona, Florida, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे this is Texas, यहाँ पे आप ऐसे देखें ये एरिजोना है, यहाँ पर आप देखें तो ये फ्लोरिडा है। एक बार आपको दिखा देता हूँ, तो Arizona, Texas and this is Florida. तो ये सारे अगर आप देखें तो किस कलर में, लाल रंग में है, रिपब्लिकन स्टेट है। वहीं अगर आप New York देखें तो ये कैसा स्टेट है, तो ये देखोगे आप डेमोक्रेट्स के कंट्रोल में है। तो ये सारे स्टेट से आपको ऐसा देखने मिल रहा है कि माइग्रेंट्स को भेजा जा रहा है New York. ये सब कह रहे हैं New York जाओ, और Texas से तो स्पेशल बस अरेंज करवा दी गई है New York जाने के लिए फ्री में, जो भी माइग्रेंट्स है उनको New York लेकर के जा रही है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए New York के मेयर ने, New York City के मेयर ने एक Emergency डिक्लेरेशन इशू की है एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा, जिसके द्वारा सिटी एक्स्ट्रा रिसोर्सेज एलोकेट कर सकती है इन माइग्रेंट्स के लिए, और साथ ही साथ जो भी रिस्पॉन्स एफर्ट्स चाहिए उसको तेजी से प्रोवाइड किया जाए जा सकता है with respect to the migrants. आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक होमलेस सेंटर है जिसके तरफ बस से उतर के सारे के सारे होमलेस पीपल आपको जाते हुए दिख रहे हैं, शेल्टर के तरफ जाते हुए। इसमें अगर आप देखोगे तो इनके हाथ में एक बैग देखने मिल रहा है। ये बैग अगर आप देखें तो इसमें लिखा हुआ दिख रहा है कि अगर आप देखें तो Texas सोशल सर्विस एजेंसी, यानी कि ये बता रहा है कि ये सारे के सारे होमलेस पीपल वो हैं जो कि Texas से New York की तरफ भेजे गए हैं। जाहिर सी बात है New York City बड़ा शहर है एंड वहां पर काफी एम्प्लॉयमेंट भी है, तो इस वजह से भी जो माइग्रेंट्स आ रहे हैं वो भी उस तरफ जा रहे हैं। तो अब सवाल उठता है आखिरकार ये state of emergency क्यों इशू की गई है, माइग्रेंट्स आए तो कहां से आ गए और किस तादाद में आए हैं। तो दोस्तों हुआ क्या है ना, वेनेजुएला में हुआ है एक इकोनॉमिक कोलैप्स और उसके बाद से कई माइग्रेंट्स जो कि वेनेजुएला से भाग भाग के यूएस की तरफ आ गए हैं। करीबन सत्रह हजार migrant हैं जो कि वेनेजुएला से बचकर यूएस आ चुके हैं और वो सब यूएस में से New York City, कई उनमें से सत्रह हजार की संख्या में बस न्यूयॉर्क शहर आ चुके हैं। सितंबर से अब तक पांच से छह बस डेली पहुंच रही है New York city in southern state से। ये जो Southern states है ना, यहाँ पे आप देख रहे हैं लाल रंग में मोस्टली, तो यहाँ से ये सब के सब न्यूयॉर्क जा रहे हैं। डेली पांच से छह बस जाती है और माइग्रेंट्स लेकर के जाती है। और इनमें से कई तो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हैं, तो उनको सरकारी स्कूल में भर्ती भी कराना पड़ता है, मेडिकल केयर भी देना पड़ता है। तो जो स्टेट का खर्चा है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है because of the migrant influx. और वहीं अगर आप देखें तो जो सिटी का शेल्टर सिस्टम है उसमें 61,379 लोग इस वक्त देखने मिल रहे हैं, जो कि रिकॉर्ड हाई के करीब है। और शायद जब तक ये वीडियो बन रहा हो रिकॉर्ड हाई टूट भी गया हो और एक नया कीर्तिमान भी वहां बन गया हो। लेकिन चिंता की बात क्या है कि कहा जा रहा है कि कुछ दिनों में ये संख्या जो कि सिटी में शेल्टर सीकर हैं, जो कि शेल्टर में, सरकारी शेल्टर में रहना चाहते हैं, वो संख्या बढ़कर एक लाख हो जाएगी और इनको पालने में जो खर्चा होने वाला है वो सरकार कैसे बियर करेगी। New York City का कहना है कि इतना migrant इन्फ्लक्स हो गया है कि वन बिलियन डॉलर का खर्चा इस साल होने वाला है इनको संभालने में। तो यहां पर आपको मन में सवाल आएगा कि आखिरकार यूएस इतने माइग्रेंट्स आ क्यों रहे हैं। तो आपको याद होगा Joe Biden की जो पॉलिटिक्स है उसके अनुसार वो migrant फ्रेंडली पॉलिसी लेकर के आए हैं, जिस वजह से माइग्रेंट्स यूएस border पार कर पा रहे हैं और जाहिर सी बात है उनमें से कई New York City की तरफ जा रहे हैं। खैर इस पर हम फिर चर्चा करेंगे। खैर यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि इतने माइग्रेंट्स New York City ही क्यों जा रहे हैं, अन्य भी तो शहर हैं। देखिए New York City में एक राइट टू शेल्टर है। पिछले 40 या 50 साल से वहां पर सरकार देती है राइट टू शेल्टर, जिसका मतलब क्या है, शहर एक बेड ऑफर करेगा वो सभी व्यक्ति को जिसको उसकी आवश्यकता है। आपको तस्वीर भी दिखा देता हूं, आप देखें तो इस प्रकार का होता है, बेड होता है, ऊपर फैन वगैरह है और बाकी चीजें भी रहती हैं। एक बेसिक लिविंग के लिए जो सरकार प्रोवाइड करती है, बेसिक रूम टाइप प्रोवाइड कर देती है। तो न्यूयॉर्क अगर आप देखें तो इस प्रकार से emergency शेल्टर, क्योंकि इतना ज़्यादा migrant इन्फ्लक्स हुआ है कि अब बहुत ज़्यादा ओपन करने लगी है। 40 होटल्स में भी इस प्रकार का emergency शेल्टर बना दिया गया है। 5000 नए बच्चों को पब्लिक स्कूल में दाखिला करवाया गया है। यहां तक दोस्तों बात तो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि New York City रैंडल आइलैंड करके एक जगह है जो कि मैनहट्टन के ही पास है, वहां पर टेंट में लोगों को जो भी माइग्रेंट्स आ रहे हैं उनको वहां पर डाला जा रहा है। हालांकि क्रिटिसाइज भी किया जा रहा है कि जो रैंडल्स आइलैंड है that is a flood prone region, तो कह रहे हैं कि यहाँ पे अगर आप माइग्रेंट्स को मूव कराओगे तो जाहिर सी बात है वो बाढ़ से भी काफी ज्यादा प्रभावित होने वाले हैं। इसके सिवा सिटी ऑफिशियल्स तो जो क्रूज लाइन है New York City के कोस्ट लाइन पे लगी हुई जो क्रूज हैं उनमें भी सत्ताईस सौ migrant को टिकाने का बंदोबस्त करने के पीछे भाग रही है, दौड़ रही है। तो अब यहाँ पे और भी कारण है, सिर्फ माइग्रेंट्स दूसरे देशों से आ रहे हैं उन्हीं की बात नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखें तो New York City में ऐसा भी कहा जा रहा है कि अभी रिसेंटली जो हरिकेन आया है उसके बाद भी काफ़ी माइग्रेंट्स New York City की तरफ रश किए हैं। इसके सिवा ओवरऑल भी अगर आप देखें तो इन्फ्लेशन इतना हाई है कि काफ़ी लोग वहाँ पर होमलेस बढ़ रहे हैं, इसलिए New York City में माइग्रेंट्स का जो डिमांड है, जो होमलेस होमलेस पीपल का डिमांड है वो बढ़ता जा रहा है। पर अब दोस्तों हम समझेंगे इसके पीछे की पॉलिटिक्स, आखिरकार ये Southern states क्यों नॉर्दर्न स्टेट्स की तरफ माइग्रेंट्स को भेज रहे हैं। तो इसके पीछे हमें जाना पड़ेगा प्रेसिडेंट Joe Biden की ओर। तो प्रेसिडेंट Joe Biden की जो पॉलिटिक्स है वो है migrant फ्रेंडली पॉलिसी, जिसके द्वारा जो सदर्न यूएस border है उसमें अगर आप देखें तो मेक्सिको और अन्य देशों से माइग्रेंट्स को इजीली मूव करवाया जा रहा है। आपको याद होगा इससे पहले ट्रंप हुआ करते थे, तब वो पॉलिसी बिल्कुल खिलाफ थी, माइग्रेंट्स को मूव नहीं करने देना चाहते थे, दीवार ऊंची ऊंची लगा रहे थे। तो यहाँ पे आइए समझते हैं कि इसके पीछे क्या कारण है। तो अगर आप देखें ना तो ये जो Southern states हैं, आप यहाँ पे जो Southern states देख रहे हैं ये सभी के सभी अगर आप देखें तो किसके कंट्रोल में है, मोर और लेस Southern states अगर आप देखें तो ये रिपब्लिकन के कंट्रोल में है ना, लाल रंग में आप देख पा रहे होंगे एरिजोना, Texas, ओक्लाहोमा, वैसे ही आप देखें फ्लोरिडा, जितने भी मेजर स्टेट्स हैं साउथ के ये सब के सब रिपब्लिकन कंट्रोल में है। अब अगर आप देखें बाइडन क्या है, खुद एक डेमोक्रेट है, तो डेमोक्रेट चाहते हैं ये जो Southern states है वहां पे कुछ डेमोग्राफी बदले, यहाँ पर माइग्रेंट्स आकर बसना शुरू हो जाएं और ये माइग्रेंट्स वो होंगे जिनको डेमोक्रेट क्योंकि शरण दे रहे हैं, तो आने वाले दिनों में ये डेमोक्रेट्स के आप अगर देखें तो उनके चहीदे होंगे। तो जब इनको वोटिंग राइट्स मिलेगी तो हो सकता है ये डेमोक्रेट्स को ही वोट देंगे। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार की पॉलिटिक्स वो खेलना चाह रहे हैं और इसी पॉलिटिक्स को अगर आप देखें तो इसका काउंटर नरेटिव आप देखें तो Texas and in Texas, Arizona and Florida जैसे स्टेट्स तो उसका काउंटर नरेटिव आपके सामने रखते हुए दिख रहे हैं। Texas यहाँ पे क्या कर रही है, फ्री बस राइड दे रही है, जितने भी माइग्रेंट्स आ रहे हैं कह रहे हैं ठीक है आप बाहर से आने दे रहे हो। Texas का तो कहना है कि देखिए सबसे पहले तो माइग्रेंट्स को आने ही मत दीजिए, लेकिन सरकार यूएस की जो गवर्नमेंट है वो इस वक्त माइग्रेंट्स को आने दे रही है, तो कह रही ठीक है माइग्रेंट्स को आने दो, अगर आ रहे हैं तो इनको बस में भर भर के New York city की ओर भेज दिया जा रहा है। सरकार खुद की फ्री बस राइड्स दे रही है और कह रही है वॉलंटरी है, जिस migrant को जाना है जाओ, हम तुमको फ्री में पहुंचा देंगे। migrant भी खुश, New York City जाएंगे, बड़ा शहर है, शायद नौकरी वगैरह भी कुछ मिल जाए, इलीगल तरीके से कर लेंगे, भले लीगली नौकरी नहीं मिलेगी लेकिन इलीगली यूएस में आपके अगर कोई दोस्त रहता है तो आपको मालूम होगा काफ़ी लोग करते हैं, तो इलीगल नौकरी भी मिल जाएगी और इलीगली काम भी वहां पर कर लेंगे और पॉपुलेशन में कहीं खो भी जाएंगे। तो New York City, शिकागो की ओर सरकार बस में भर भर के भेज रही है और इस प्रकार से Texas कह रहा है कि हमारे सिटी के जो रिसोर्सेज हैं उस पर हम बर्डन तो अब आने नहीं देंगे। तो इसका पर्पस क्या है? तो आपको मालूम है जो जो Joe Biden की जो पॉलिसीज है वो बदलें, border क्रॉसिंग को डिफिकल्ट करें जैसा ट्रंप की दौर में था। और दूसरी तरफ इसका पर्पस ये भी है कि जो migrant का बर्डन है वो ये Southern states अकेले क्यों उठाएं, थोड़ा नॉर्दर्न स्टेट्स को भी बोलें कि आप भी बियर करो। तो इसीलिए इसका आउटकम क्या हुआ है, New York City में अगर आप देखें तो अब एक state of emergency डिक्लेयर कर दी गई है। तो अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो क्या करें, सब्सक्राइब करें। ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर जुड़ सकते हैं, जहाँ पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स भी मिल जाएंगे। इसके सिवा जो Testbook सुपर कोचिंग है उसमें अगर आप देखें तो थर्टी प्लस वीडियो कोर्सेज हैं, फाइव फिफ्टी प्लस मॉक टेस्ट हैं, फाइव हंड्रेड प्लस स्टडी नोट्स हैं, थाउजेंड प्लस डेली लाइव क्लासेस हैं बाई एक्सपर्ट्स। जी हाँ दोस्तों, लाइव क्लासेस हैं। इतना ही नहीं, हमारे सुपर टीचर्स हैं जिनके द्वारा अगर आप देखें तो बहुत जो चीज़ें वो ऑफलाइन में पढ़ाते हैं वही चीज़ एज इट इज़ यहाँ पर भी पढ़ा रहे हैं, तो वो सारा कंटेंट आपको मिलता है। इसके सिवा डेली लाइव क्लासेस हमारे द्वारा भी हो रही है, उम्मीद करता हूँ आप उसका भी हिस्सा बन रहे हैं। और जो सब्सक्रिप्शन की कीमत है वो है तीन हज़ार रुपये प्रति माह जब आप एक साल की UPSC CSE की सब्सक्रिप्शन लेते हैं। पर जब आप कूपन कोड यूज करेंगे के I N J L यानी किंजल, तो आपको मिलता है ट्वेंटी परसेंट ऑफ और जो सब्सक्रिप्शन की कीमत है वो घटकर हो जाएगी करीबन चौबीस सौ रुपए प्रति माह। तो निश्चिंत होकर आप कौन सा कोड यूज कर सकते हैं, K I N J A L, that is Kinjal.